जैसा कि हम लोग जानते हैं कि कक्षा 10 इंग्लिश का सिलेबस 30% घटाया गया है। अब दोस्तों मैंने इसका एक डिटेल्ड वीडियो बनाया था जिसमें मैंने सारा सिलेबस बताया था कि अब आपको क्या पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना है, लेकिन फिर भी कन्फ्यूज़न है अभी। और आप लोगों ने कमेंट्स में बताया था कि आप एक बार और अच्छे से बताइए कि कौन-कौन से chapters हटे हैं और कौन-कौन से नहीं पढ़ना है। तो भैया हमने एक ग्रामर का भी वीडियो बनाया है अलग से। ग्रामर का वीडियो में वो सारा सिलेबस है जो कि अब ग्रामर में आपको पढ़ना है, मैंने पूरी डिटेल में उसको बताया था। अब हम बात करते हैं इंग्लिश ग्रामर के अलावा जो लिटरेचर है, जो आपके चैप्टर हैं कौन-कौन से, वो कौन-कौन से हटा दिए गए हैं और कौन-कौन से चैप्टर सब आपको पढ़ने हैं। तो Class 10th English आप यहाँ पर देख रहे हैं, हाई स्कूल कक्षा 10 विषय अंग्रेजी 30% सिलेबस में जो जो चैप्टर हटे हुए हैं ध्यान से देख लीजिएगा। भैया ये चैप्टर अब आपको नहीं पढ़ने हैं, आराम से इन chapters को आप छोड़ सकते हैं, बिल्कुल नहीं आपको पढ़ने की ज़रूरत है, क्योंकि इससे आपके बोर्ड एग्जामिनेशन 2021 में प्रश्न नहीं आएंगे। तो प्रोस में क्या कौन कौन से चैप्टर हटाए गए हैं, तो प्रोस में भैया अब आपका lesson number 5 torch bearers, torch bearers जो कि लिखा हुआ है बाई डब्ल्यू एम रेबर्न द्वारा, तो ये चैप्टर हट गया है प्रोस में। और प्रोस में छः नंबर का चैप्टर, छः नंबर का चैप्टर प्रोस का our Indian music stories and anecdotes, ये वाला चैप्टर हटा है। तो प्रोस में दो चैप्टर हटे हैं। दूसरा चैप्टर लिखा हुआ है आर श्रीनिवासन ने, तो प्रोस में दो chapters हटे हैं, ये ना पढ़ना भाई लोग अब, क्योंकि ये अब आपके सिलेबस में से हट गए हैं। प्रोस में टॉर्च बियरर्स चैप्टर नंबर 5 और चैप्टर नंबर 6 our Indian music stories and anecdotes. Poetry में हमारी एक पोएम हट गई है, ध्यान से देखिए, बारीकी से आप इसको समझिए कि the nation builders by R W Emerson, nation builders by R W Emerson, ये वाला हमारा पोएम हटा है, ये वाली पोएट्री हमें अब नहीं पढ़नी है दोस्तों। सप्लीमेंट्री में देख लेते हैं, तो सप्लीमेंट्री में, सप्लीमेंट्री रीडर में माई ग्रेटेस्ट ओलंपिक प्राइज, जिसमें लुज लॉन्ग लंबी छलांग वाला जो लड़का था जो रिकॉर्ड बनाता है, वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाता है, वो वाला चैप्टर बाई जीस, जीस ओवेंस ने लिखा था, वो हट गया सप्लीमेंट्री रीडर से। तो टोटल चैप्टर आपके बनते हैं 4 चैप्टर हट चुके हैं हमारे Class 10th English से, 2 हटे हैं प्रोज से, एक पोएट्री की पोएम और एक सप्लीमेंट्री की स्टोरी हटी है। तो टोटल हमारे, अ, टोटल हमारे 4 चैप्टर हट चुके हैं। अब देखते हैं कि कौन-कौन से चैप्टर हैं जो हमें पढ़ने हैं। तो 70 नंबर का आपका पेपर होगा अंग्रेजी, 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 अंग्रेजी विषय की पाठ्य वस्तु निम्न प्रकार है। कौन-कौन से चैप्टर हैं जो अब आपको पढ़ने हैं। तो सबसे पहले हम इसको मारेंगे भैया थोड़ा सा जूम ताकि आप लोग क्लियरली देख पाएँ। तो प्रोस में प्रोस में हमें पढ़ना है चार chapter, the enchanted, the enchanted pool by C Rajagopalachari, a letter to God G L Fuentes द्वारा, द गंगा पंडित जवाहरलाल नेहरू का लिखा हुआ, और सोक्रेटिस बाई रोडा पावर। ये चार चैप्टर हमारे प्रोस में हैं। तो भैया बहुत ही आराम की बात है, दो चैप्टर हट गए हैं, उनको ना पढ़ो, इनको अच्छे से तैयार कर लो। सोलह नंबर के प्रश्न आएंगे प्रोस से। पोएट्री में अब केवल और केवल आपकी तीन पोएम्स बची हैं। तीन पोएम्स कौन कौन सी हैं? तो द फाउंटेन बहुत फेमस, सेंट्रल आइडिया इसका आता ही आता है, अच्छे से आप इसको तैयार ज़रूर करना। फाउंटेन का सेंट्रल आइडिया आता है और फाउंटेन से ही एक्सप्लेनेशन भी पूछी जा सकती है, व्याख्या भी पूछी जा सकती है। बाई जेम्स रसेल लॉवेल ने लिखा है फाउंटेन। फिर the Psalm of Life by H, H W Longfellow और the village song by Sarojini Naidu. सात नंबर की पोएट्री आएगी जिसमें चार नंबर का तो भाई साहब आपका सेंट्रल आइडिया ही होगा। तो फटाफट आप इन तीनों पोएम का सेंट्रल आइडिया याद कर लीजिए, उनके नोट्स बना लीजिए, तो आपको बाद में कोई दिक्कत नहीं होगी। फिर सप्लीमेंट्री रीडर में, सप्लीमेंट्री रीडर में जो चैप्टर है हमारे, the inventor who kept his promise, जो आइंस्टाइन वाला चैप्टर है वो है ये, the inventor who kept his promise. और दूसरा चैप्टर है the judgement seat of Vikramaditya, the judgement seat of Vikramaditya. समझ गए आप लोग, the judgement seat of Vikramaditya और the inventor who kept his promise हटा है। इससे आएंगे हमारे बारह नंबर के प्रश्न। ए, दो शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन आते हैं और एक लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन आता है। सिस्टर निवेदिता ने ये लिखा है। तो ये हमारा पूरा है पाठ्य पुस्तक यानी कि टेक्स्ट बुक का सिलेबस। टेक्स्ट बुक में आपको इतने सारे chapters पढ़ने हैं। ग्रामर वाला भी सिलेबस मैंने बताया है, डिस्क्रिप्शन में लिंक में डाल दूंगा। ग्रामर में अब आपको क्या-क्या पढ़ना है अच्छे से समझाया है मैंने, और एक वो पूरा, वो पूरा वीडियो भी बताया था मैंने जिसमें सारा का सारा सिलेबस बताया मैंने आपको कि क्या हटाया और क्या नहीं हटाया। तो ग्रामर में तो भाई साहब कुछ हटा नहीं है, कोई, अ, हल्ला मचाने वाली बात नहीं है, ग्रामर में कुछ नहीं हटा है, बस ये हटे हैं तो आपके ये वाले चार चा-, चार चैप्टर हटे हैं। तो दोस्तों ये थी हमारी वीडियो, पसंद आई हो तो लाइक कर देना, ना पसंद आई तो डिसलाइक कर देना। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खाते रहिए, पीते रहिए, पढ़ते रहिए और देखते रहिए Exams with MS। Thanks for watching and listening me and good luck for your future. Thank you and bye bye.